सुल्तानपुर उत्तर प्रदेस का एक प्रमुक जिला है यह जिला गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है सुल्तानपुर जिला फैजाबाद मंडल के अंतरगत आता है सुल्तानपुर उत्तर प्रदेस राज्जी का एक ऐसा भाग है जहां अंग्रेजी सासन से पहले उदार नवाबों का राज था पौराडिक मानेता अनुसार आज का सुल्तानपुर जिला पूर में गोमती नदी के टट पर मर्यादा परुसुत्तम भगवान स्री राम के पुत्र कुछ दुवारा बसाया गया कुछ बवनपुर नाम का नगर था सुल्तानपुर का अहमिस्तान रहा है ये सहर भारत की राजदानी नई दिल्ली से 671 किलोमीटर और उत्तर प्रिदेश की राजदानी लखनव से 192 किलोमीटर की दूरी परिस्तित है सुल्तानपुर जला कैई सारे पड़ोसी जिलों से भी घिरा हुआ है सुल्तानपुर के उत्तर में फैजाबाद और बस्ती जिला दक्षिड में प्रयागराज और वारानशी जिला पूर में आजमगर जिला तता पश्चिम में अमेटी जिला इस्तित है सुल्तानपुर जिला कुल पांच तैसीलों में बटा हुआ है जिन में सदर, कादीपुर, लंभुआ, बल्दी राय और जैन सेहंपुर सामिल है लगबग 436 बर्ग किलोमीटर के छेत्र में फैले हुए सुल्तानपुर जिले की कुल जन संक्या, 2011 की जन गड़ना के अनुसार 47 लाग से उपर थी आबादी के लियाज से सुल्तानपुर जिला, उत्तर प्रदेश का पंदरवा, सबसे बड़ा जिला भी है सुल्तानपुर जिले की साथ चरता दर, 83 दसमलब, 42 परतिसत है जिन में पुरुष साथ चरता दर, 88 परतिसत और महला साथ चरता दर, 77 परतिसत है इससे यह पता चलता है कि जिले के जादा दर लोग पड़े लिखे बर्ग के हैं हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी की साथ साथ इस जिले में अबदी भासा भी बोली चाती है जुदी, पुजा, कौलकरता के बाद अगर जुदी, के कही धूम है तो वह है सुल्तानपूर खास बात यह है कि पूरे भारत में जहां म दुर्गा की पुरतमाओं का विसर्जन दसमी को होता है तो वही सुल्तानपुर में विसरजन उसके पांच दिन बाद पूर्डिमा को होता है आवा गमन की ड्रस्टी कोट से सुल्तानपुर जिला रेल मार्ग, ठड़क मार्ग और वायू मार्ग तीनों मार्गों से जड़ा हुआ है रेल मार्ग, सुल्तानपुर जिले में कुल वारे रेल्वे स्टेशन मौजूद है जिसमें से सुल्तानपुर जंक्सन रेल्वे स्टेशन यहां का प्रमुक रेल्वे स्टेशन है यहां पा प्लेट फॉर्मों की संक्या चार है और छे रेल्वे ट्रेक मौजूद है सुल्तानपुर के सिविल लैन इलाके में इस्तित है सुल्तानपुर बसस्टेंड सुल्तानपुर का ये बसड़ा अपने सड़क मार्ग के जरिये भारत के कैई सहरों से जुड़ा हुआ है इसके जरिये आप सुल्तानपुर सहर तक पहुंच सकते हैं सुल्तानपुर जिला अपने खूपसूरत परेटन स्थलों की वज़ा से भी जाना जाता है आई जानते हैं वो कौन से परेटन स्थल है जिनके विना सुल्तानपुर का ब्रहमण अदूरा है कल्प ब्रच्च कल्प ब्रच्च सुल्तानपुर जिले में घुमने के लिए एक धार्मिक इस्तल है यहां पर आपको कल्प ब्रच्च देखने के लिए मिलता है कल्प ब्रच्च के बारे में कहा जाता है कि आप इस ब्रच्च के पास कोई भी मनोकामना या इच्छा लेकर आते हैं तो यहां ब्रच्च आपकी मनों कामना जरूर पूरी करता है परियावरण पार्क सुल्तानपुर जिले का एक सुन्दर इस्तल है यहां गार्डन गोमती नदी के किनारे बना हुआ है सीता कुंड धाम सुल्तानपुर सहर का एक प्रमुक धार्मेक इस्तल है इस जगह गोमती नदी का सुन्दर गार्ड बना हुआ है कहा जाता है कि भगवती सीता ने अपने वन गमन के समय इसी स्थान पर इस्नान किया था धोपाप मंदिर, धोपाप मंदिर सुल्तानपुर का एक धार्मेक इस्तल है यहां मंदिर सुल्तानपुर जिले में लंभुआ तैसील में इस्तित है दोस्तो सुल्तानपुर जिले में ऐसे और वी परेटर इस्तल हैं जो देखने योग हैं तो दोस्तो सुल्तानपुर जिले की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा